पश्चिम बंगाल परदेश कोंगरेस अद्यश अधीर रंजन चोधरी द्वारा दायर मेटरो डेरी मामले में पश्चिम बंगाल सरकार का परते निद्धेतु करने के लिए अदालत पहुंचे कॉंग्रेस निता और अधिवक्ता पी चिदमरम को कलकता हाई कोर्ट में कॉंग्रेस समर्थित वकीलों द्वरा विरोध का सामना करना पड़ा कॉंग्रेस समर्थित वकील कोर्ट रूम के बाहर उनके खिलाब नारे लगाने लगे और उन्हें काले जंडे भी दिखाए गए कॉंग्रेस समर्थित वकीलों ने उन्हें तरण मूल कॉंग्रेस का एजेंट बताया साथी कॉंग्रेस के वकीलों ने पश्चिम बंगाल में पार्टी के खराब परदशन के लिए भी चिदमरम को जिम्मिदार बताया हाई कॉर्ट में सुनवाई के बाद कोर्ट रूम के बाहर निकल रहे वकील और पूर केंद्रे मंतरी पीच चिदमरम के खिलाब कॉंग्रेस समर्थित वकीलों ने परदशन किया बुद्वार को मेट्रो डेरी से जुड़े एक मामले में चिदमरम कलकता उच नियाले में सरकार की ओर से हाजिर हुए थे यह मामला कॉंग्रेस के अधिर रंजन ने राज्य सरकार के खिलाब कदा चार का आरोप लगाते हुए मामला दर्ज कराया था बुद्वार को कलकता हाई कोड में एक अजीव नजारत देखने को मिला कॉंग्रेस नेता और अधिवक्ता पी चिदमरम को कॉंग्रेस सेल के वकीलों के विरोध का सामना करना पड़ा जहां वह एक कानूनी मामले के सम्मंद में मुझूद थे कॉंग्रेस समर्थ को ने नारे बाजी की और उन्हें काले जंडे दिखाए उन्हें पश्चिम बंगाल पार्टी के खराप परदशन के लिए जिम्मेदार टीमसी का हमदर्द करार दिया कॉंग्रेस अध्यक्ष अधीर रंजन चोधरी का आरोप है कि सरकार ने कंपनी के शेर पानी के दाम पर बेचे है सिंगपुर की एक कंपनी को राज्य सरकार ने शेर सस्ते में दिये है इसके खिलाब उन्होंने कोर्ट में जन्हीती जाचिका दायर की है आज उसी की सुनवाई के लिए सरकार की ओर से पीच दमरम हाजिर हुए थे बुद्वार को सुनवाई के बाद जैसे ही पीच दमरम कोर्ट से बाहर आए उन्हें कॉंग्रेस समर्थित वकीलों में शामिल कॉस्ताव बाक्ची ने घेर लिया और चितमर से वे कहते रहे कॉंग्रेस पार्टे के आप जैसे लोगों के कारण यह इस्तती हो गई है वकील कॉस्ताव बाक्ची ने कहा आज के दिन जो हुआ उससे कॉंग्रेस की चवी खराब हो गई है कॉंग्रेस कारिकरता भावनात्मक रूसे आहत है इसलिए उन्होंने विरोध किया क्या है